कहिए कैसे हैं आप? जिंदगी को बेहतर कैसे बनाएं? देखिए, जहां कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी ज़िंदगी को बेहतर बनाती हैं, वहीं कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी ज़िंदगी को बदतर बना सकती हैं। और इसमें किसी बाहर वाले का, किसी और की जिम्मेदारी नहीं है, इसके जिम्मेदार हम खुद ही होते हैं। तो अगर हम चाहते हैं कि हम सुख और चैन की सांस ले सकें तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो चीज़ें हमारी लाइफ को बदतर बना रही हैं उसको हम रिमूव कर सकें, उसको हम हटा सकें, ताकि हमारी लाइफ बेहतर बन सके। अब प्रश्न ये उठता है कि क्या है वो बातें, किन चीज़ों को हटाएं, तो इस बारे में मैं आज आपको बता रही हूँ सात बातें। देखिए, वैसे देखा जाए तो बातें तो है बहुत सारी, पर जो बिल्कुल हमारी ज़िंदगी से जुड़ी है, मतलब जो इमीडिएट हमारी ज़िंदगी को इफ़ेक्ट करती हैं, वो सात बातें मैं आपको बता रही हूँ। तो तैयार हैं हम सुनने के लिए? सबसे पहली बात, नेगेटिव लोगों को यानी टॉक्सिक लोगों को अपनी ज़िंदगी से दूर कर दीजिए। सबसे पहली बात, जो हमारे चेहरे पर स्माइल ही नहीं लाने देते हैं, हमें हमेशा हर समय परेशान रखते हैं, हमारा मजाक उड़ाते हैं, हमारी पीठ पीछे बात करते हैं, बुराइयां करते हैं, चुगलियां करते हैं, मतलब इस तरह से हमें तंग करते हैं, उन लोगों को, ऐसे लोगों को तो ज़िंदगी से हटा देना चाहिए। देखिए, अगर वो फैमिली मेम्बर ही है, कई बार होता ही है ना कि फैमिली में ही ऐसा कोई है जो हमें बहुत तंग करता है, तो तो उससे जो इंटरेक्शन है, मतलब बातचीत है, आमना सामना है, उनसे बहुत कम कर दीजिए। मतलब इस तरह से रहिए कि आमना सामना कम हो, ठीक है। और अगर वो फ्रेंड सर्कल में है या हमारे रिश्तेदारी में है या हमारे पड़ोस में रहता है या जहां हम काम कर रहे हैं, हमारे ऑफिस में है, और वो इस तरह का है, तो उनसे देखिए, या तो हम उनको बिल्कुल ही हटा सकते हैं, मतलब हमें कोई ज़रूरत ही नहीं है उनकी, या फिर बिल्कुल इग्नोर करें। ये हमारी भलाई के लिए ही है। अच्छा, कई बार क्या होता है कि हम ना दूसरों को खुश करने के चक्कर में कि भैया हमसे नाराज़ ना हो जाए, इसलिए वो जो कहते हैं हम वो करना शुरू कर देते हैं। मतलब हम तो क्योंकि थोड़े से अफेक्शनेट हैं, हम थोड़े से केयरिंग हैं, इसलिए हम बहुत जल्दी झुक जाते हैं, उनकी बातें मान लेते हैं। तो वो क्या करते हैं, इसका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। हमारी जो पीठ है ना, हम जो झुक जाते हैं, हम जो हम्बल हैं, उसका वो फ़ायदा उठाते हैं, हमारी पीठ का पायदान बना लेते हैं वो। तो ना कहना सीखिए, जो कि हम नहीं कहते आमतौर पे। मतलब हम, हो ये तो बुरा मान जाएगा, नहीं नहीं मैं ना कैसे कह दूं, अच्छा नहीं लगता ना, वो क्या सोचेगा या वो क्या सोचेगी, तो हम ना नहीं कहते। और जो चीज़ें हमें पसंद नहीं है हम वो करते हैं। तो ना कहना सीखिए। देखिए, अगर हम ये सोचें कि हम सबको खुश रख सकते हैं तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है।
सबको खुश रखना तो इम्पॉसिबल है। मतलब जैसे बोलते हैं ना कि चिराग जलते ही अंधेरे रूठ जाते हैं, तो मतलब ये तो मान के ही चलिए कि सबको खुश रखना तो पॉसिबल नहीं है, कोई ना कोई तो नाराज हो गई। उसके लिए आप खुद को दुखी क्यों कर रहे हैं, खुद को तंग क्यों कर रहे हैं? तो जो नेगेटिव लोग हैं, अगर हम जिंदगी बेहतर बनाना चाह रहे हैं तो जो नेगेटिव लोग हैं, जो टॉक्सिक लोग हैं, जिन्होंने जीना हराम कर रखा है, जीना मुहाल कर रखा है, कीप डिस्टेंस, दूरी बना के रखिए। अब आता है दूसरा पॉइंट, कोसना बंद कर दीजिए, खुद को भी और दूसरों को भी। बेहतर जिंदगी बनानी है तो कोसना बंद कर दीजिए। कोसते क्या है, जैसे खुद को तो बहुत ज़्यादा कोसते हैं, अरे मेरे में तो अकल नहीं है, मैं तो सुंदर नहीं हूँ, मैं तो कुछ नहीं कर सकती, या तो मैं तो कुछ नहीं कर सकता, ये तो मैं हो ही नहीं पाएगा, ये तो मैं कर ही नहीं पाऊंगा। मतलब बहुत खुद से नेगेटिव बात करते हैं, मतलब खुद को अंडर एस्टिमेट करते हैं। वहीं हम क्या करते हैं, दूसरों को भी कोसते हैं, उसने ऐसे किया, उसने वैसे किया, ये तो उसकी वजह से हुआ, मतलब मैंने कोई काम किया वो सही नहीं हुआ तो मैंने जिम्मेदारी किसी और पे डाल दी है तो उसकी वजह से हुआ, उसको कोस रही हूँ मैं। तो ये चीज़ भी देखिए, अगर हमने काम किया, कोई गलती हुई तो कोई बात नहीं, ये तो होती है, इसका मतलब है कि हम काम तो कर रहे हैं कुछ, अगर गलती हुई है तो कोई बात नहीं, गलती सुधार लेंगे। और परफेक्ट कौन होता है? कोई भी परफेक्ट नहीं होता, मतलब हर किसी में कोई ना कोई प्लस पॉइंट, कोई ना कोई माइनस पॉइंट होता है, इसलिए कोई बात नहीं। ज़रूरी क्या है कि हम काम करें, हम डट के उसका मुकाबला करें, ऐसे घबरा के ना बैठ जाएं, मतलब पूरे कॉन्फिडेंस के साथ करें। गलती हुई है तो कोई बात नहीं, हम इम्प्रूव करेंगे, ये सोच के। देखिए, प्रॉब्लम को फेस करना लाइफ में और उससे निकल के आना, ये चीज़ सीखनी हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वो कहते भी है ना कि ज़िंदगी की हर तपिश को मुस्कुरा के झेलिए, ज़िंदगी की हर तपिश को मुस्कुरा कर झेलिए। अक्सर वो पौधे सूख जाते हैं जिनकी परवरिश छाँव में होती है। तो हम जितना अपने आप को बाहर निकालेंगे ना, हम उतना स्ट्रांग बनेंगे। देखिए, लाइफ जितनी हार्ड होगी हम उतने स्ट्रांग बनेंगे, और जितने हम स्ट्रांग बनेंगे ना, लाइफ उतनी इजी होगी। इजी यानी बेहतर होगी। इस चीज़ को समझिए। अब आता है तीसरा पॉइंट, तुलना करना बंद कर दीजिए। बहुत तुलना करते हैं हम, कंपैरिजन बहुत ज़्यादा करते हैं, किसी की लुक्स को लेके, देखो वो कितनी सुंदर है, मैं तो बिल्कुल नहीं हूँ, या पैसों को लेकर, देखो वो कितना अमीर है, या उसकी जॉब कितनी अच्छी है। मतलब हर तरह से, हर तरह से कोई भी फील्ड नहीं छोड़ते हम कंपैरिजन करने में, हर चीज़ में कंपैरिजन। अरे तो क्या हुआ अगर उनका अच्छा है तो? आप खुद को तो ये सोच के चलिए ना कि मेरे पास भी तो है, उसकी तरफ तो देख नहीं रहे, जो आपके पास है उसकी तरफ तो आप देख ही नहीं रहे, उसके बारे में तो सोच ही नहीं रहे। वो भी तो बहुत कुछ ऐसा है जो आपके पास है जो बहुत लोगों का सपना है।
तो जो प्राप्त है वो पर्याप्त है और बराबर कोई नहीं होता, सब छोटे बड़े छोटे बड़े सब होते हैं, बराबर कोई नहीं होता। देखिए हाथ की उंगलियां ही सिखाती है, हाथ की उंगलियां है ना, यही सिखाती हैं कि बराबर कोई नहीं होता। उंगलियां बराबर हैं क्या? बस इन्हीं से सीख मिलती है कि बराबर कोई नहीं होता। हाँ, कोई अच्छा है तो अप्रिशिएट करो। और हम क्या है कि जल कुकड़े हो जाते हैं, मतलब बहुत जेलस करते हैं, मतलब कंपैरिजन करेंगे फिर जेलस करेंगे। जैसे मान लीजिए एक लेडी अपनी फैमिली के साथ बाहर घूमने गई और उसने सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर बहुत सारी फ़ोटोज़ डाल दी, तो उसकी जो दूसरी सहेली है वो देख रही है और वो बिल्कुल जल भुन रही है, मतलब उसको बहुत ज़्यादा जेलस हो रही है कि देखो ये तो घूमने भी गए, हम तो कहीं घूमने नहीं जाते, या इसकी फ़ोटोज़ को देखो कितने लाइक मिले, हमारे को तो लाइक मिलते नहीं है। मतलब इस तरह की नेगेटिव फीलिंग, इस तरह की जो जेलस है ना वो आ जाती है। इसका क्या फ़ायदा है? अगर वो घूमने गए तो अच्छी बात है, अगर उनकी फ़ोटोज़ अच्छी आई हैं, उस पर बहुत लाइक मिल रहे हैं तो अप्रिशिएट कीजिए, इसमें क्या दिक्कत है, अच्छा ही लगेगा। आप किसी चीज़ को, कोई चीज़ अच्छी लगती है उसको अप्रिशिएट करेंगे तो अच्छा ही लगता है। पर इसी के साथ साथ खुद को भी कम नहीं समझना। देखिए भले ही पीपल और बरगद जैसे विशाल नहीं है हम, पर गमले में लगी हुई तुलसी भी किसी से कम है क्या? भले ही पीपल और बरगद जैसे विशाल नहीं हम, पर गमले में लगी हुई तुलसी भी किसी से कम नहीं है। इस चीज को सोचिए आप। देखिए यही चीजें होती हैं जो हम कंपैरिजन करेंगे, जेलस करेंगे बस, और बस खुद को डंप करके बैठ जाते हैं, मतलब खुद को बंद करके बैठ जाते हैं, और ये चीज़ बहुत गलत है। ये ऑब्स्टेकल्स होते हैं, जैसे हम सड़क पे जा रहे हैं, स्पीड ब्रेकर्स आते हैं ना, ये हमारे रास्ते में रुकावट बनते हैं, ये तो हटा दीजिए इनको। बेहतर बनानी है जिंदगी तो इनको हटाना ही पड़ेगा। अब आता है फोर्थ पॉइंट, ज्यादा सोचना बंद कर दीजिए। बहुत सोचते हैं, क्या सोचते हैं? पास्ट के बारे में जो हो गया, फ्यूचर के बारे में जो पता ही नहीं है, भाई उसके बारे में जो चीज़ें हमारे हाथ में ही नहीं है, जो हो गया अब कुछ नहीं हो सकता, और जो हुआ ही नहीं है उसके बारे में पता ही नहीं है, फिर क्या सोचना। आज के बारे में सोचिए, आज, आज से बेहतर कुछ नहीं है। आज को हम प्रेजेंट बोलते हैं ना, एक को पास्ट बोलते हैं, एक को फ्यूचर बोलते हैं, बोलते हैं ना आज क्या है, प्रेजेंट है। प्रेजेंट क्या है? गिफ्ट बोलते हैं ना प्रेजेंट को, गिफ्ट है ये, समझिए इसको। इसमें जो आप कुछ कर लेंगे ना, कुछ कर लेंगे तो आपकी पूरी लाइफ बेहतरीन बन सकती है। इसका अच्छे से यूटिलाइज कीजिए, मतलब मत सोचिए पास्ट के बारे में, जो हो गया सो हो गया, जो खो गया सो खो गया। आज को सुधारना है मैंने, आज को बेस्ट बनाना है मैंने। ऐसे सोचिए कि नया दिन है, नई शुरुआत करेंगे। आज नया दिन है, नई शुरुआत करेंगे। कल हार के सोए थे, आज जीत से शुरुआत करेंगे, आज जीत से शुरुआत करेंगे। मतलब मन में अपना मनोबल ऐसे बना के रखिए। कई बार क्या होता है कि लोग क्या कहेंगे के चक्कर में ना हम वो कुछ भी करने लगते हैं जो हमें पसंद ही नहीं है। मतलब लोग क्या कहेंगे, चार लोग क्या कहेंगे, ये चार लोग कौन है किसी ने नहीं देखा।
और एक बात बताऊं मैं, लोगों का काम ही कहना होता है। भाई आप करेंगे तो कहेंगे, आप नहीं करेंगे तो भी कहेंगे, मतलब उन्होंने तो कहना ही कहना है। तो क्यों नहीं हम कुछ करें, क्यों नहीं हम कुछ करें, करना चाहिए और अपनी पसंद का करें। भाई जैसे मान लीजिए एक लड़का है, उसको कुकिंग का शौक है, लोग क्या कहेंगे इसलिए इंजीनियरिंग कर रहा है, शौक ही नहीं है इंजीनियरिंग का, उस पढ़ाई का कोई शौक ही नहीं है, पूरा ध्यान उसका कुकिंग में है, तो वो करे। मत सोचे लोगों का, उनका तो काम ही कहना है। कल को ये जो लोग बोल रहे हैं ना, कल को ये लोग सबसे आगे आएंगे बढ़ चढ़ के, हमें तो पता था ये तो हीरा है हीरा, ऐसे बोलेंगे। तो रिमोट अपना अपने हाथ में रखिए, लोगों के हाथ में मत दीजिए कि लोगों ने कहा ये तो हम ये कर रहे हैं, लोगों ने कहा ये कर तो हम ये कर रहे हैं। नहीं, अपना रिमोट है अपने हाथ में रखिए। आपकी जिंदगी है, बहुत प्रेशियस है आप, बहुत कीमती हैं आप, अपनी वैल्यू समझिए। समझेंगे ना, बेहतर बनाएंगे ना जिंदगी, बताइए मुझे आप, बनानी ही चाहिए। अब आता है फिफ्थ पॉइंट, बिना सोचे समझे कुछ नहीं करना। कई बार हम ओवर रिएक्ट कर जाते हैं, ये चीज नहीं करनी, ओवर रिएक्ट। भाई सामने वाला बोल रहा है, उसको अच्छी तरह सुनो, उसको अच्छी तरह समझो और फिर रिस्पॉन्ड करो। हम क्या करते हैं, हम रिएक्ट कर जाते हैं, एकदम से फ्लेयर अप हो जाएंगे, एकदम से हमें गुस्सा आ जाएगा और कुछ ऐसा बोल जाएंगे जिससे हमारे रिश्ते खराब हो जाएंगे। कई बार लाइफ में पिए गए कड़वे घूंट जिंदगी मीठी कर देते हैं। तो एकदम से हमें बजाय कि हम रिएक्ट करें, हमें सोच समझकर फिर रिस्पॉन्ड करना है, बहुत फर्क पड़ेगा। एक बड़ी खूबसूरत सी लाइन है, ना तेरी शान कम होती ना रुतबा घटा होता, ना तेरी शान कम होती ना रुतबा घटा होता, जो गुस्से में कहा तूने वो हंस के कहा होता। मतलब हम सोच समझ लें, उस सिचुएशन का आकलन कर लें, भाई इसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या हो सकते हैं, मैंने अगर इस तरह से इसको इस समय बोल दिया तो इसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या होंगे, तो फिर हम थोड़ा सा संभल जाएंगे, फिर हम एकदम से रिएक्ट नहीं करेंगे, फिर हम रिस्पॉन्ड ही करेंगे। अब आता है सिक्स्थ पॉइंट, जो चीजें काम की नहीं, मतलब सालों साल हो गए हमारे यूज में ही नहीं आ रही, हम उसको यूज ही नहीं कर रहे, उसको दूर कर दीजिए। अब जैसे वो फर्नीचर भी हो सकता है, घर में चीजें रखी हैं, सामान रखा हुआ है, रखा हुआ है, फिर दो दो साल हो गए, तीन तीन साल हो गए, मतलब एक कमरा उसको दे रखा है, उस उस कबाड़ को समझ लीजिए, उस कबाड़ को एक कमरा दे रखा है, स्टोर बना रखा है, उसमें कोई जरूरत ही नहीं है, मतलब यूज ही नहीं आती, पर देने का मन नहीं कर रहा, इसलिए उसको सहेज के रखा हुआ है। इन चीज़ों से क्या होता है, जैसे एक तो फर्नीचर हो गया या बर्तन हो गए या कपड़े हो गए, ये चीज़ें ना मेस बना देती हैं और उससे भी बड़ी बात नेगेटिविटी आती है।
जो चीज़ें यूज़ नहीं हो रही तो दे दीजिए ना, किसी ज़रूरतमंद को दे दीजिए, दुआएं देगा वो। किसी को दान दे दीजिए या किसी कबाड़ी को ही दे दीजिए कि जा तू जा। हम निकालते नहीं है, उसको दिल से लगा के रखते हैं। तो इससे क्या होता है कि बहुत नेगेटिविटी आती है और मतलब बिल्कुल जो घर है ना वो मेस बना रहता है, मतलब बिल्कुल ही बिखरा सा रहता है। क्या होता है, जिस चीज़ की ज़रूरत हो वो मिलती नहीं है समय से। अब जैसे मान लीजिए अलमारी में बहुत सारे पेपर्स रखे हैं और गैस वाला आ गया, गैस बुक कराई हुई है, गैस वाला आ गया, वो कॉपी नहीं मिल रही गैस वाली, कहाँ रखी है। अलमारी में इतने पेपर्स भरे रखे हैं, इतने पेपर्स भरे रखे हैं कि वो कहीं पे मिक्सअप हो गई, वो मिली नहीं रही। वो गैस वाला खड़ा हुआ बाहर घंटी बजा रहा है कि जी लाओ जी कॉपी लाओ, सिग्नेचर करने, मिली नहीं रही। तो इससे क्या हो रहा है, टाइम वेस्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा? देखिए बहुत छोटी छोटी सी बातें होती हैं, बहुत छोटी छोटी सी बातें होती हैं, पर अगर इन चीज़ों को हम ऑर्गेनाइज करके रखेंगे, मतलब जो चीज़ें काम की नहीं है निकाल दीजिए। इतने पेपर्स भरे हुए, अब लेडीज़ का पर्स कई बार देख लीजिए कितना भरा होता है, कोई काम की चीज़ वो मिलती नहीं है। जैसे मान लीजिए वो बिल भरने जा रही है एक लेडी, वो बिल नहीं मिल रहा, क्यों नहीं मिल रहा? क्योंकि उसमें इतने पेपर्स भरे हुए हैं, इतने कागज़, पेन है। जैसे एक लेडी के पर्स में बहुत सारे पेन्स रखे हैं, जब उसको साइन करने का मौका आया, जैसे वो बैंक गई साइन करने, तो एक पेन निकाल रही है, दो पेन निकाल रही है, तीन पेन निकाल रही है, चल ही नहीं रहे, तो उनको किस लिए रखा हुआ है? ये चीज़ें ना टाइम वेस्ट करती हैं। और जहाँ सिर्फ एक पेन है, जहाँ पर्स में एक जिप वाली पॉकेट है, उसमें वो जो पेपर रखा हुआ है, जो काम का है वो रखा हुआ है, कितनी लाइफ इजी हो जाएगी, स्ट्रेस ही नहीं रहेगा, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, ये चीज़ सोच सोच के आप परेशान होते रहेंगे। तो जो चीज़ें मतलब बिल्कुल ही यूज़ नहीं हो रही, आपको लग रहा है कि ये टेबल रखी है, ये चेयर रखी है, जगह भी घेर रही है और काम की भी नहीं है, तो दे दीजिए किसी को। मतलब वहां पे सांस आएगा, खुली हवा आएगी, मतलब एक पॉजिटिव वाइब्स आएंगी आपको। आप करके देखिए, घर भी खाली खाली लगेगा, साफ साफ लगेगा, चीज़ें ऑर्गेनाइज रहेंगी, टाइम वेस्ट नहीं होगा और मन खुश रहेगा। मन खुश रहेगा तो हमें क्या लगेगा, जिंदगी बेहतर लगेगी। अब आता है सेवेंथ पॉइंट, सातवीं बात क्या है? अनहेल्दी लाइफस्टाइल, अनहेल्दी हैबिट्स छोड़ दीजिए। देखिए एक ना बड़ी खूबसूरत सी लाइन है कि तन, शरीर जितना घूमता रहेगा उतना स्वस्थ रहेगा और मन जितना शांत रहेगा उतना स्वस्थ रहेगा। और हम क्या कर रहे हैं, बिल्कुल इसके उल्टा कर रहे हैं, बिल्कुल इसके उल्टा कर रहे हैं, ये तो कर ही नहीं रहे। हम अपने तन को तो ना बिल्कुल सहेज के रखते हैं, बिल्कुल बिठा के रखते हैं, मतलब कोई एग्जर्ट नहीं कराते, कोई एक्सर्शन नहीं, बस बैठा हुआ है। जैसे कि मान लीजिए टीवी देख रहे हैं तो देखे जा रहे हैं, दो दो तीन तीन घंटे तक बैठ के देखे जा रहे हैं, ठीक है, अ, मोबाइल करे जा रहे हैं, चैटिंग किए जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं। मतलब कोई हम ये नहीं कर रहे कि हम बॉडी को उठे, एग्जर्ट करें, बैठे हुए हैं टीवी देख रहे हैं, खाना खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, जंक फूड खाए जा रहे हैं, कुछ भी नहीं हम कर रहे। अच्छा वहीं पे जैसे रात को सो रहे हैं तो जैसे एक बज रहा है या दो बज रहे हैं, मोबाइल पे चैटिंग किए जा रहे हैं।
नींद अलग से डिस्टर्ब हो रही है, खाना हम प्रॉपर लेते नहीं है, चलते फिरते हम हैं नहीं, बस बैठे रहते हैं। ये क्या है? बीमारियों का घर है ये। आप क्या सोचते हैं इससे हम स्मार्ट बन जाएंगे, इससे हम एक्टिव बन जाएंगे? ये हमें बिल्कुल डम बना रही है, डल बना रही है, बिल्कुल आलसी हो गए हम, कुछ करते ही नहीं है। जो चीज़ हमें करनी चाहिए वो तो करते नहीं है। अब जैसे कि मान लीजिए हमें पानी अच्छी मात्रा में पीना है, कितना पानी पीते हैं हम बताइए? कितना पानी पीते हैं हम? कम से कम पानी पीते हैं। और जो पता है कि नशा नहीं करना चाहिए, गलत आदतों में नहीं पड़ना चाहिए, वो करते हैं। शराब भी पीते हैं, सिगरेट भी पीते हैं, पता है ये चीज़ें सही नहीं है, फिर भी करते हैं। तो वही तो मैं कह रही थी, जो चीज़ें हमें नहीं करनी चाहिए वो हम कर रहे हैं, जो करनी चाहिए वो नहीं कर रहे। इसलिए ये जो हमारी अनहेल्दी हैबिट्स हैं, हमारा अनहेल्दी लाइफस्टाइल है ना, इसको तो ठीक करना ही पड़ेगा। देखिए, मुस्कुराते रहेंगे ना तो कदमों में होगी ज़िंदगी, मुस्कुराते रहेंगे तो कदमों में होगी ज़िंदगी, वरना आंसुओं का क्या है, वरना आंसुओं का क्या है, उसको तो आंखों में भी जगह नहीं मिलती। वैसे आप बताइए, आप क्या सोचते हैं ज़िंदगी को बेहतर कैसे बनाएं? ज़रूर बताइएगा, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें ये जो बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको लगता है कि हाँ ये वीडियो किसी और के काम भी आ सकती है तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।